हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। UPPSC RO ARO exam को ध्यान में रखते हुए यह जीएस की प्रैक्टिस क्वेश्चन की सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें डेली आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाते हैं, जिसमें अभी तक हमने तीन दिन तक कंप्लीट किया हुआ है। आज का जो हमारा डे रहेगा फोर्थ डे है। इसके अंतर्गत आज हम शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन को, जो कि आपको प्रत्येक क्वेश्चन का कंप्लीट एनालिसिस के साथ आपको आंसर प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा आता है कि मनुष्य अत्यधिक आर्द्रता व गर्मी में से अत्यधिक कठिनाई का अनुभव करता है, इसका कारण क्या है? ऑप्शन ए कम पसीना आना, ऑप्शन बी आता है अधिक पसीना आना, ऑप्शन सी आर्द्रता के कारण पसीना नहीं आना, ऑप्शन डी आता है कि आर्द्रता के कारण पसीना बाष्पित नहीं होता है। तो इसमें आपका उपयुक्त जो आंसर है वह ऑप्शन सी है कि आर्द्रता के कारण पसीना बाष्पित नहीं होता है। तो इसके कारण आपको आर्द्रता में और वह गर्मी से कठिनाई का अनुभव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता, क्योंकि ऑप्शन ए आता है उत्पादिक आवृत्ति ध्वनि आवृत्ति से अधिक होती है, ऑप्शन बी आता है ध्वनि प्रसारित करने का माध्यम नहीं होता है, ऑप्शन सी रात्रि में तापमान बहुत कम और दिन में अत्यधिक होता है, ऑप्शन डी चंद्रमा की सतह पर कोई क्रेटर है। तो इसमें आपको सही उत्तर की पहचान करनी है। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर है ऑप्शन बी है कि यह ध्वनि प्रसारित करने का माध्यम नहीं होता है, क्योंकि एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता, क्योंकि वहां ध्वनि प्रसारित करने का कोई माध्यम नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आधारीय बीज पैदा किए जाते हैं। ऑप्शन ए प्रजनक बीज से, ऑप्शन बी प्रमाणित बीज से, ऑप्शन सी नाभिकीय बीज से, उपरोक्त सभी ऑप्शन डी में आएगा। तो इसमें आधारीय बीज जो है आपके ऑप्शन बी मतलब ए मतलब प्रजनक बीज से आपके उनका उत्पन्न किया जाता है, क्योंकि प्रजनक बीज सर्वाधिक आनुवांशिक शुद्धता होती है और आधारीय बीज उत्पादन चक्र की द्वितीय अवस्था के बीज होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि साबुन के बुलबुले में रंग पैदा होने की घटना क्या है? ऑप्शन ए व्यतिकरण, ऑप्शन बी विवर्तन, ऑप्शन सी ध्रुवण, ऑप्शन डी विक्षेपण। तो इसके अंतर्गत आपका उत्तर ऑप्शन ए है, क्योंकि साबुन के बुलबुले में व्यतिकरण की घटना का एक उदाहरण है। व्यतिकरण एक वह प्रक्रिया होती है जिसमें समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगें किसी माध्यम में एक ही दिशा में गमन करती हैं। समान आवृत्ति की दो तरंगें जब एक दिशा में गमन करती हैं तो उनके अध्यारोपण के फलस्वरूप प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन होता है, जिसे व्यतिकरण कहा जाता है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस प्रकार की तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है। तो इसमें ऑप्शन ए आता है सूक्ष्म तरंग, ऑप्शन बी अवरक्त तरंग, ऑप्शन सी रेडियो तरंग और ऑप्शन डी पराश्रव्य तरंग। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर है ऑप्शन बी है कि अवरक्त तरंगों का उपयोग इसके लिए किया जाता है। कि अवरक्त तरंगों की जो खोज आपको बताने किया है विलियम हर्शेल ने की हुई थी और दूरसंचार हेतु सूक्ष्म तरंगों का उपयोग भी किया जाता है। तो रात्रि दृष्टि उपकरण में अवरक्त तरंगों का उपयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्न में से किसके द्वारा अधिक गंभीर ज्वालक पैदा होता है? ऑप्शन ए उबलते हुए पानी में, ऑप्शन बी भाप में, ऑप्शन सी सूर्य की किरणों में और ऑप्शन डी आता है गर्म हवा के झोंके में। तो इसमें आपका ऑप्शन बी सही है, क्योंकि उभरते जल की अपेक्षा भाप में अधिक गंभीर ज्वालक पैदा करता है, क्योंकि भाप की जो गुप्त ऊष्मा होती है वह सर्वाधिक होती है। और ऊष्मा गतिविकी के प्रथम नियम जो ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत के आधार पर कार्य करता है, जो कि बर्फ का टुकड़ा पेय पदार्थ को ठंडा बना देता है, क्योंकि बर्फ पिघलने के लिए पेय पदार्थ से गुप्त ऊष्मा लेता है और उसे ठंडा कर देता है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्न रंगों के बीच में आँख की सुग्राहिता किनके लिए सबसे अधिक होती है? ऑप्शन ए नारंगी एवं पीला, ऑप्शन बी हरा एवं नीला, ऑप्शन सी पीला एवं हरा, ऑप्शन डी लाल एवं हरा। तो इसमें आपको बताना होगा, तो आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन सी होगा, पीला एवं हरा, क्योंकि पीले और हरे रंग के बीच सुग्राहिता जो होती है वह सर्वाधिक होती है। मानव नेत्र में स्थित फोटोरिसेप्टर कोशिकाएं 530 से 555 नैनोमीटर की तरंगदैर्ध्य के प्रकाश के लिए सबसे अधिक सुग्राही होती हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि सोनार प्रयोग में लाया जाता है। ऑप्शन ए अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा, ऑप्शन बी नौ संचालकों द्वारा, ऑप्शन सी डॉक्टरों द्वारा और ऑप्शन डी वैज्ञानिकों के द्वारा। तो इसमें आपको बताना है, तो इसमें आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन बी होगा, क्योंकि नौ संचालकों के द्वारा सोनार का प्रयोग किया जाता है। ये सोनार तरंगों के बारे में पता करते हैं कि सोनार जो है एक युक्ति है जिसे समुद्र की गहराई ज्ञात करने, नष्ट हुए जहाज़ों और दुश्मनों की पनडुब्बी का पता लगाने के लिए नौ संचालकों या नौसेना का प्रयोग किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि आर्थिक एवं जैविक उपजों का अनुपात कहलाता है। ऑप्शन ए बीज सूचकांक, ऑप्शन बी फसल सूचकांक, ऑप्शन सी भूमि तुल्यांक अनुपात, ऑप्शन डी कटाई सूचकांक। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर है ऑप्शन बी है, क्योंकि आर्थिक एवं जैविक उत्पादों का अनुपात फसल सूचकांक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ध्वनि का एक महत्वपूर्ण अभिलक्षण तारत्व या पिच है जो निर्भर करता है। ऑप्शन ए गुणता पर, ऑप्शन बी आयाम पर, ऑप्शन सी आवृत्ति पर, ऑप्शन डी तीव्रता पर। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर है वह ऑप्शन सी है, क्योंकि ये तारत्व जो है वह प्रकृति पर निर्भर करता है, आवृत्ति पर निर्भर करता है। तारत्व ध्वनि का वह लक्षण होता है जिसके कारण ध्वनि को तीक्ष्ण, मोटा या भारी कहा जाता है। इसे सामान्यतः स्त्रियों की आवाज़ तारत्व में पुरुषों की तुलना में अधिक होती है। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि दांत जो होते हैं, दांत कम्बुरित हो जाते हैं जब पेयजल में प्रचुर मात्रा में रहते हैं। Option A zinc, option B chloride, option C fluoride और ऑप्शन डी आता है ऑक्सीजन। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर है ऑप्शन सी होगा, क्योंकि जब पेयजल में अत्यधिक मात्रा में फ्लोराइड की मात्रा बढ़ जाती है तो इसके फलस्वरूप दांत एवं हड्डियां क्षयनित हो लगने लगती हैं। और भारत में फ्लोराइड की अधिकतम मान्य मात्रा जो होती है एक मिलीग्राम प्रति लीटर के हिसाब से होती है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि वह कौन सा मानव अंग है जिसके रोगग्रस्त हो जाने पर डायलिसिस की आवश्यकता पड़ती है।
ऑप्शन ए यकृत, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी फुफ्फुस और ऑप्शन डी वृक्क होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन डी होगा क्योंकि ये वृक्क के लिए इसकी आवश्यकता पड़ती है। इसकी एक्सप्लेनेशन को जाने कि वृक्क में रोगग्रस्त हो जाने पर डायलिसिस की आवश्यकता होती है। डायलिसिस का तात्पर्य रक्त से अधिक पानी, विषाक्त पदार्थों एवं विलयन को बाहर कर रक्त को शुद्ध करने से होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दो व्यक्तियों की पारस्परिक वार्तालाप में कितने डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न होती है? ऑप्शन ए लगभग 10 डेसिबल, ऑप्शन बी लगभग 30 डेसिबल, ऑप्शन सी लगभग 80 डेसिबल और ऑप्शन डी लगभग 100 डेसिबल। तो इसमें आपको बताना है, तो इसमें आपका ऑप्शन बी सही है क्योंकि इसमें 30 डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न होती है। आमतौर पर देखा जाए तो जब दो व्यक्तियों के बीच पारस्परिक वार्तालाप होता है वहाँ 30 से 50 डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न होती है। फुसफुसाहट में आपकी 15 से 20 डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न होती है। जब आदमी गुस्से या उग्र व्यवहार में होता है तब अस्सी, 70 से 80 डेसिबल की ध्वनि होती है। लाउड स्पीकर की जो ध्वनि होती है वह 70 से 100 डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न होती है। और डेसिबल जो होता है वह ध्वनि की तीव्रता को नापने की एक इकाई होती है और जो 80 डेसिबल के शोर में लगातार रहने से हानिकारक होता है, तो ये इसका एक साइड इफेक्ट होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंतरिक्ष उड़ान में खाद्य पदार्थ के रूप में प्रयुक्त होता है? Option A Ulothrix, option B Chlorella, option C Nostoc, option D Spirogyra. तो इसमें आपको बताना है, तो इसमें आपका ऑप्शन बी सही है कि अंतरिक्ष उड़ान में अंतरिक्ष यात्री खाद्य पदार्थ के रूप में क्लोरेला का उपयोग करते हैं। अंतरिक्ष यात्री अपना भोजन पेस्ट के रूप में निगलते हैं और अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यात्री गुरुत्वाकर्षण शक्ति न्यून होने के कारण खाद्य पदार्थ पेस्ट के रूप में ग्रहण करते हैं। अब क्वेश्चन आता है आपका कि असुमेलित जोड़े की पहचान कर इंगित कीजिए। ऑप्शन ए दिया गया है और प्रदूषण कारक दिए गए हैं। इसमें ऑप्शन ए इटाई रोग कैडमियम, बी मिनीमाटा रोग पारा, ऑप्शन सी नॉक नी रोग सीसा प्रदूषण, option D blue baby syndrome या ब्लू बेबी रोग नाइट्रेट प्रदूषण। तो इसमें आपको बताना है कि इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो इसके अंतर्गत आपका ऑप्शन सी सही सुमेलित नहीं है, आपके ये तीनों सही है। कैडमियम जो होता है वह इटाई रोग के कारण और मिनीमाता रोग पारा प्रदूषण के कारण और ब्लू बेबी जो रोग होता है वह नाइट्रेट के कारण होता है। और आपका नॉक नी रोग जो होता है वह सीसा प्रदूषण के कारण नहीं अपितु हुए फ्लोराइड के कारण होता है। तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका फ्लोराइड होगा, ना कि सीसा प्रदूषण। तो ये फ्लोराइड के कारण होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि निम्न ग्रीन हाउस गैसों में से कौन सी ऐसे है जिसके द्वारा ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता है। Option A methane, option B आता है आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, ऑप्शन सी नाइट्रोजन ऑक्साइड और ऑप्शन डी आता है जलवाष्प। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन बी आएगा, क्योंकि इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड होता है। क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषण नहीं होता है। ट्रोपोस्फीयर में ओजोन प्रदूषण के लिए उत्तरदायी ग्रीन हाउस गैस आती हैं, जैसे जलवाष्प। जलवाष्प जो होता है 36 से 72 परसेंट होता है। कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो 9 से 26 परसेंट होता है। जो आपको मीथेन आता है वह 4 से 9 परसेंट होता है। जो ओजोन आती है आपकी 3 से 7 परसेंट होती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जैव विविधता बहुतायत में मिलती है। ऑप्शन ए विकासशील देशों में, ऑप्शन बी विकसित देशों में, ऑप्शन सी दोनों में समान और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें आपको बताना है, तो इसमें आपका ऑप्शन ए सही है कि यह विकासशील देशों में मिलती है, कि यह विकासशील देशों में विकसित देशों की अपेक्षा जैव विविधता प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, क्योंकि अधिकतर जैव विविधता उष्णकटिबंधीय देशों में पाई जाती है और ज़्यादातर विकासशील देश उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में स्थित होते हैं। विकसित देशों में तीव्र विकास की चाह में अपने यहाँ जंगलों का तेजी से दोहन कर बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ, बहुमंजिला इमारतें एवं अन्य विलासिता की वस्तुएं प्राप्त करते हुए अपने देश के कंक्रीट के जंगल में बदल दिया जाता है, जैसे ग्रीन हाउस गैसों की बढ़ती मात्रा के फलस्वरूप जलवायु परिवर्तन जैसी समस्या उत्पन्न होती है और यही कारण होता है कि विकसित देशों की तुलना में विकासशील देशों में जैव विविधता अधिक मात्रा में पाई जाती है। तो इसके पीछे ये मेजर रीजन होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि निम्न में से कौन सा द्वितीयक वायु प्रदूषक है। Option A carbon dioxide, option B धुंध, ऑप्शन सी सीसा और ऑप्शन डी आता है फॉर्मेल्डिहाइड। तो इसमें आपका द्वितीय प्रदूषक फॉर्मेल्डिहाइड है, क्योंकि प्राथमिक प्रदूषक वह प्रदूषक होते हैं जो स्रोत से सीधे वातावरण में उत्सर्जित होते हैं, जबकि द्वितीयक प्रदूषक वो होते हैं जो प्रदूषक सीधे वातावरण में उत्सर्जित नहीं होते हैं या किसी अन्य प्रदूषक के साथ वातावरण में प्रतिक्रिया कर एक प्रदूषक के रूप में प्रभावित करते हैं। जैसे फॉर्मेल्डिहाइड जो हुआ वह आपका द्वितीयक प्रदूषक है। और भी अन्य द्वितीयक प्रदूषक में आते हैं जैसे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, पेरोक्सिल नाइट्रेट और ओजोन आता है। तो ये सभी द्वितीयक प्रदूषक के अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन है आपका कि भूमंडलीय उष्णता के परिणाम स्वरूप ऑप्शन ए सार्वभौमिक सार्वभौमिक संपर्क अच्छे हो जाए गए हैं। दूसरा आता है इसमें हिमनद द्रवीकृत हो गया है। तीसरा आता है कि समय से पूर्व आम के बेड़ आने लगे हो, स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ा है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इसमें कौन सा रीजन है। ऑप्शन ए एक दो तीन, ऑप्शन बी आता है आपका एक तीन चार, ऑप्शन डी सी आता है एक दो चार और ऑप्शन डी आता है एक तीन चार। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर है वह ऑप्शन सी सही है कि इसमें सार्वभौमिक संपर्क अच्छे हो गए हैं, हिम द्रवीकृत होने लगे हैं और इसमें स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ा है। अब इसके अंतर्गत इसके एक्सप्लेनेशन को देखते हैं कि जो आपका वायु प्रदूषण के कारण वायुमंडल में carbon dioxide, carbon monoxide, hydrogen oxide, sulphur dioxide इत्यादि गैसों का मात्रा में निरंतर से वृद्धि हो रही है, जिसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है। जब पृथ्वी का तापमान बढ़ेगा तो यह सौ वर्षों में भूमंडलीय औसत तापमान में 0.3 डिग्री सेल्सियस से 0.7 डिग्री सेल्सियस में वृद्धि करता है और तापमान में वृद्धि के परिणाम स्वरूप ध्रुवों पर जमी बर्फ की चादरें पिघल जाती हैं और समुद्र के जल स्तर में वृद्धि होने के कारण तटीय प्रदेश जो होते हैं वह जलमग्न हो जाते हैं। तो इसका ये प्रमुख रीजन है, इसकी ये प्रक्रिया है और यहाँ पर आपके इसके मेजर फैक्टर तीन क्षेत्रों पर पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा निम्नीकरण या डिग्रेबल प्रदूषक है। तो इसमें आपको बताना है कि डिग्रेबल प्रदूषक कौन सा है। ऑप्शन ए पारद, ऑप्शन बी लेस धातुएं, ऑप्शन सी घरेलू बाहित मल, ऑप्शन डी इस्पात। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर है ऑप्शन सी है कि घरेलू बाहित मल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हरित गृह प्रभाव में से वातावरण में निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन होता है। ऑप्शन ए वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाती है, ऑप्शन बी आता है वायुमंडल में आर्द्रता बढ़ जाती है, ऑप्शन सी आता है जीवधारियों की संख्या बढ़ जाती है और ऑप्शन डी आता है वायु की गति बढ़ जाती है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो आपका ऑप्शन ए सही होगा कि ग्रीन हाउस गैसें जो होती हैं वह ग्रह के वातावरण या जलवायु में परिवर्तन और अंतः भूमंडलीय ऊष्मीकरण के लिए उत्तरदायी होती हैं। इनमें सबसे ज़्यादा उत्सर्जन कार्बन डाइऑक्साइड का होता है, फिर नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जल बाष्प, ओजोन आदि होते हैं। हरित गृह प्रभाव के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाती है, लेकिन तापमान में वृद्धि में यह सहायक होता है और यह आकलित किया जाता है जब 400 ppm carbon dioxide का स्तर वातावरण में एक डिग्री सेल्सियस को बढ़ा देता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि वन नवीनीकरण संसाधन है, कथन दिया गया है और कारण कहता है कि वे पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं। तो इसमें से बताना है कि आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें आपका ऑप्शन ए आता है कि ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है। ऑप्शन बी आता है कि ए और आर दोनों सही है, आर एक की सही व्याख्या नहीं है। ऑप्शन सी आता है कि ए सही है परंतु आर गलत है और ऑप्शन डी आता है कि ए गलत है और आर सही है। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर होगा वह ऑप्शन बी होगा, क्योंकि इसमें कथन और कारण आपके सही है लेकिन उपयुक्त व्याख्या नहीं है कि नवीनीकरण संसाधन वो होते हैं जो कई बार उपयोग में लाए जा सकते हैं और वह है वन एक नवीनीकरण संसाधन है। जैसे वन पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं क्योंकि वन वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण कर ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। इस कारण से आपका कथन और कारण दोनों सही तो है लेकिन इसकी उपयुक्त व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सी ड्रग गिद्धों की समष्टि के ह्रास के लिए उत्तरदायी प्रतिवेदन की गई है। Option A aspirin, option B chloroquine, option C diclofenac sodium, option D penicillin. तो इसमें आपका ऑप्शन सी सही होगा कि जो डिक्लोफेनेक है वह सोडियम जानवरों के लिए दर्द निवारक दवा के रूप में प्रयुक्त होता है। यह भारतीय उपमहाद्वीप में गिद्धों के समाप्त होने का एक महत्वपूर्ण कारण डिक्लोफेनेक नामक दर्द निवारक दवा होती है और भारत के ड्रग कंट्रोलर जनरल ने इस दर्द निवारक दवा का पर भी रोक लगा दी है। अब क्वेश्चन आता है आपका forty next number next question कि निम्नलिखित में से कौन सी जैव विविधता के संरक्षण के लिए उत्तरदायी महत्वपूर्ण रणनीति है। ऑप्शन ए आता है जैव मंडल रिजर्व, ऑप्शन बी आता है वानस्पतिक उद्यान, ऑप्शन सी आता है राष्ट्रीय उद्यान और ऑप्शन डी आता है जंगली जंतु अभ्यारण्य। तो इसके अंतर्गत आपका जो उत्तर है ऑप्शन ए सही है, क्योंकि जैव मंडल रिजर्व इसके अंतर्गत आते हैं। जैव विविधता जो एक होती है वह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें कुछ विशेषताओं पर निर्भर करती है, जैसे जन्निक भिन्नता, प्रजाति विभिन्नता, कालिक विभिन्नता, पारिस्थितिकी तंत्र विभिन्नता होती है। जैव विविधता के संरक्षण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण रणनीति जो होती है वह जैवमंडल रिजर्व होती है और जैवमंडल रिजर्व का शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग एडवर्ड सुएस के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन आता है आपका फिर नेक्स्ट की भारतीय कृषि में परिस्थितियों के संदर्भ में संरक्षण कृषि की संकल्पना का महत्व बढ़ जाता है, तो निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षण कृषि के अंतर्गत आता है, इसमें आपको बताना है। पहला दिया है कि एक धान्य कृषि पद्धतियों का परिहार, दूसरा आता है न्यूनतम जोत का अपनाना, तीसरा आता है बागवानी फसलों का परिहार, खेती परिहार, और तीसरा चौथा आता है मृदा धरातल को ढकने के लिए फसल अपशिष्ट का प्रयोग, और पांचवा आता है स्थानिक व कालिक फसल अनुक्रमण या फसल आवर्तनों का अपनाना। तो नीचे दिए गए कूट में से आपको सही कूट की पहचान करनी है। तो इसमें आपका एक वाला जो दूसरा वाला सही है, चौथा वाला सही है और पांचवा वाला सही है। चलिए तो इसके एक्सप्लेनेशन को जान लेते हैं कि संरक्षण कृषि का एक के तरीके के बारे में जान लेते हैं कि आखिर यह कृषि होती क्या है। तो संरक्षण कृषि जो होती है वह कृषि का एक नया तरीका है। कौन सा तरीका है? एक नया तरीका है जिस पर्यावरण को ध्यान में रखकर यह कृषि की जाती है। इसमें निम्न तरीके से किया जाता है, जैसे कि जुताई या बेहद कम अथवा नहीं की जाती है। जमीन को समतल बनाने हेतु लेजर की मदद ली जाती है। फसल के पौधों को शुरुआत में नर्सरी में उगाया जाता है। इसमें ड्रिप और स्प्रिंकल सिंचाई की पद्धति को अपनाया जाता है। किसी एक फसल की कृषि पद्धति को अपनाना होता है। बागानी फसलों की कृषि को अपनाते हैं। मृदा धरातल को ढकने के लिए फसल अपशिष्ट का उपयोग करते हैं और स्थानिक एवं कालिक फसल अनुक्रमण या फसल आवर्तनों को अपनाना होता है, जो कि क्रॉप रोटेशन क्रॉप रोटेशन के संदर्भ में होता है। तो ये संरक्षण कृषि जो कि कृषि के नए तरीका के बारे में बात करता है, जिसमें आपका दूसरा और जिसके अंतर्गत आपका दूसरा, चौथा और पांचवा इसमें सही है। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन की बैगन की आनुवांशिक अभियांत्रिकी में से उसकी एक नई किस्म बीटी बैगन विकसित की गई है, जिसका लक्ष्य है ऑप्शन ए नाशक जीव सह बनाना, ऑप्शन बी इसे अधिक स्वादिष्ट और पौष्टिक बनाना, ऑप्शन सी इसे जलाभाव सह बनाना, ऑप्शन डी आता है इसकी निधानी आयु बढ़ाना है। तो इसमें आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा कि इसे नाशजीवी सह बनाना है कि बैगन की आनुवांशिक अभियांत्रिकी से उसकी नई किस्म बैगन विकसित की गई है, जिसका लक्ष्य क्या होता है, इसे नाशजीवी सह बनाना है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्मजीव जैव उर्वरकों के रूप में प्रयुक्त होता है। ऑप्शन ए आपका आता है cyanobacteria, option B protozoa, option C विषाणु, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें आपका ऑप्शन ए सही होगा कि इसमें साइनोबैक्टीरिया आता है कि साइनोबैक्टीरिया ऐसे सूक्ष्मजीव होते हैं जिनका प्रयोग जैव उर्वरकों के रूप में किया जाता है। इसको नील हरित शैवाल कहते हैं और इसका उदाहरण होता है स्यूडोमोनास एरोजिनोमा तथा एनाबीना इसके अंतर्गत आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सतत विकास के लिए आवश्यक है। ऑप्शन ए जैव विविधता का संरक्षण, ऑप्शन बी आता है प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण, ऑप्शन सी आता है निर्धनता को घटाना, ऑप्शन डी आता है उपयुक्त तीनों। तो इसमें आपका ऑप्शन डी सही होगा कि यह सतत विकास हेतु जैव विविधता का संरक्षण, प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण, निर्धनता का उन्मूलन सभी आवश्यक होता है। अब क्वेश्चन आता है आपका सूची एक और दो में सुमेलित कीजिए, जिसमें सूची को कूट का सही उत्तर चुनना है आपको, जिसमें आपका ये डेटा भी दिया, मतलब कूट के रूप में दिया गया है, तो इसमें आपको सुमेलित करना है। जैसे क्रायो प्रिजर्वेशन क्या होता है, आपको डायरेक्ट उत्तर ही बता देते हैं। क्रायो प्रिजर्वेशन जो होता है वह बहुत ही कम ताप पर भंडारण होता है। भूकंप में जो होता है वह अधिकेंद्र में, भूकंप अधिकेंद्र से संबंधित है। जैवमंडल संरक्षण जो क्षेत्र होता है वह विशिष्ट संवर्ग के संरक्षण क्षेत्र होते होता है और रेड डाटा बुक जो होता है संकटापन्न प्रजातियों के अभिलेख से होता है। तो इसके अंतर्गत आपका जो ऑप्शन बी है वह सुमेलित एक दूसरे को करता है। क्वेश्चन आता है कि पारिस्थितिकी अनुक्रमण के चार महत्वपूर्ण चरण हैं। इसके अंतर्गत ऑप्शन ए आता है, मतलब पहला दिया गया है इसमें आक्रमण, दूसरा आता है क्षीणता, तीसरा प्रतिस्पर्धा, चौथा आता है स्थानांतरण। तो प्राथमिक अनुक्रमण के चरण के दौरान इनका सही अनुक्रम बताना है। तो इसके अंतर्गत आपका जो सही अनुक्रम होगा, पहले नंबर पर आपका क्षीणता आएगा, फिर आएगा आपका आक्रमण, फिर प्रतिस्पर्धा, फिर स्थानांतरण। तो ऑप्शन ए आपका सही होगा। इसकी व्याख्या देख लेते हैं कि जब किसी पारिस्थितिकी तंत्र में एक जीव समुदाय का स्थान कालांतर में दूसरे जीव समुदाय द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है तो इसे पारिस्थितिकी अनुक्रमण कहा जाता है। तो पारिस्थितिकी अनुक्रमण क्या है कि वह स्थान या वह जैव समुदाय का स्थान जो दूसरे जैव समुदाय द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है तो उसे पारिस्थितिकी अनुक्रमण कहा जाता है। प्राथमिक अनुक्रमण के दौरान इन चरणों में सही अनुक्रमण मतलब क्षीणता होता है, फिर आक्रमण होता है, उसके बाद प्रतिस्पर्धा होती है, उसके बाद स्थानांतरण होता है। और पारिस्थितिकी तंत्र की एक गतिक या क्रियात्मक अवधारणा होती है जिसमें जीवों और उनके वातावरण के मध्य विभिन्न पदार्थों के आदान प्रदान का क्रम चलता रहता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि निम्न में से पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है।
जिसमें पहला ऑप्शन दिया गया है कि यह अजैविक और जैविक दोनों संगठनों से युक्त होता है। ऑप्शन बी दिया गया है कि इसकी अपनी स्वयं की उत्पादकता होती है। ऑप्शन सी दिया गया है कि यह एक बंद तंत्र है और ऑप्शन डी दिया गया है कि यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र है। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर है वह ऑप्शन सी है, क्योंकि यह बंद पारिस्थितिकी तंत्र नहीं होता है। तो चलिए जानते हैं, मतलब इसमें दिया गया है कि होता है क्योंकि यह एक खुला पारिस्थितिकी तंत्र होता है। इसकी व्याख्या को देख लेते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र का जो सर्वप्रथम प्रयोग है वह ए जी टांसले के द्वारा किया गया था, जो कि एक प्रसिद्ध प्राणी विज्ञानी थे। उन्होंने 1935 में इस शब्द का सर्वप्रथम इकोसिस्टम का प्रयोग किया था। पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है वह एक खुला तंत्र होता है जो कि जैविक और अजैविक घटक, पोषण स्तर, ऊर्जा प्रवाह, भूरसायन चक्र, प्रकाश संश्लेषण, आहार श्रृंखला, आहार जाल, उत्पादकता, स्थिरता, पादप जगत, जीव जगत, बायोम, पर्यावरण अवनयन, असंतुलन, प्राकृतिक आपदाएं, प्रदूषण एवं पर्यावरण प्रबंधन आदि का इसमें अध्ययन किया जाता है, जो कि एक खुला पारिस्थितिकी तंत्र होता है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है। ऑप्शन ए आता है धोबिया, ऑप्शन बी राई, ऑप्शन सी सायरा, ऑप्शन डी आता है उपयुक्त सभी। तो इसके अंतर्गत आपको उत्तर जो है आपका ऑप्शन डी होगा, क्योंकि इसमें तीनों ही होंगे। क्योंकि धोबिया राग जो है वह धोबी जाति के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। राई जो है वह बुंदेलखंड की महिलाओं द्वारा कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर किया जाता है। सायरा जो है वह बुंदेलखंड के किसानों द्वारा फसल काटने के समय यह नृत्य किया जाता है। तो आपका ऑप्शन डी सही होगा। अब आता है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण अनाजों की फसलों के नामों का उल्लेख करता है। ऑप्शन ए चावल, गेहूं, जमीन अखरोट, जौ और मक्का। ऑप्शन बी चावल, गेहूं, बाजरा, जौ और मक्का। ऑप्शन सी चावल, गेहूं, बाजरा, जौ और ज्वार। ऑप्शन डी चावल, गेहूं, बाजरा और मक्का। तो इसके अंतर्गत आपका उत्तर होगा ऑप्शन बी कि यह उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसलों में जैसे आता है गेहूं, बाजरा, जौ और मक्का। और ये इसमें जो आपका गेहूं, गन्ना और आलू के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान भी ये रखता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन पहला कथन दिया गया है कि यह लघु या तथा मध्यम स्तरीय उद्यानों को वित्तीय सहायता प्रदान करता है। दूसरा दिया गया है कि यह लघु मध्यम क्षेत्र की सेवा इकाइयों को वित्तीय सहायता प्रदान करता है। तो इसमें आपको ऑप्शन बताना है, तो इसके अंतर्गत जो आपका ऑप्शन सी है वो सही है, क्योंकि इसमें दोनों ही कथन आपके सही हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि किस राज्य सरकार ने सब्जियों के लिए मोमा, मोमा मार्केट का शुभारंभ किया है। Option A Uttar Pradesh, option B Bihar, option C Orissa, option D Manipur. तो ये आपका जो उत्तर है ऑप्शन ऑप्शन डी है कि मणिपुर में इसको शुरू किया गया था, क्योंकि एक smart application Manipur organic mission agency market को लॉन्च किया गया था और इस मार्केट में जैसे मोमा के नाम से जाना जाता है, मोमा के साथ जो कई उत्पादक, किसान उत्पादक कंपनियां और विभिन्न क्षेत्रों में सब्जियों की कटाई करके उन्हें गोदाम में ले जाकर रिफ्रेश करके लोगों को घर तक पहुंचाया जाएगा। तो इसके लिए यह कार्यक्रम को शुरू किया गया है। और मोमा का फुल फॉर्म क्या है? Application Manipur organic mission agency. फिर आता है कि मणिपुर ऑर्गेनिक मिशन एजेंसी इसका फुल फॉर्म है। फिर आता है कि सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्न राज्यों में से किस राज्य में सकल जनसंख्या के सापेक्ष नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सबसे कम है? Option A Himachal Pradesh, option B Orissa, option C Jharkhand, option D आता है राजस्थान। तो इसके अंतर्गत आपका ऑप्शन ए सही होगा जिसमें हिमाचल प्रदेश होता है, क्योंकि यहाँ पर दस दशमलव जीरो परसेंट है। आपका उड़ीसा में जो आता है, उड़ीसा में सोलह दशमलव सात परसेंट, जो झारखंड में है चौबीस दशमलव सात और राजस्थान में चौबीस दशमलव नौ परसेंट आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जनसंख्या 2011 में भारत में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? पहला सत्ताईस दशमलव आठ जीरो, ऑप्शन बी इकतीस दशमलव सोलह, ऑप्शन सी आता है बत्तीस दशमलव जीरो जीरो और ऑप्शन डी आता है बत्तीस दशमलव सोलह। तो इसके अंतर्गत आपका उत्तर होगा ऑप्शन बी कि इसमें बत्तीस इकतीस दशमलव सोलह आता है। और जो ग्रामीण जनसंख्या है उसका प्रतिशत जो आता है अड़सठ दशमलव चौरासी आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि विश्व के निम्नांकित देशों को उनकी जनसंख्या आकार के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर की पहचान कीजिए, जिसमें पहला ब्राजील, दूसरा इंडोनेशिया, तीसरा नाइजीरिया, चौथा पाकिस्तान। तो इसमें जनसंख्या के आकार पर अवरोही क्रम लगाना है। तो इसमें सबसे पहले तो आता है आपका इंडोनेशिया, इंडोनेशिया आता है, उसके बाद जो आता है आपका पाकिस्तान, फिर आता है ब्राजील, फिर आता है नाइजीरिया। तो इसके साथ ही आपका ऑप्शन डी सही होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आठवीं पंचवर्षीय योजना में मुख्य प्राथमिकता क्षेत्र था। ऑप्शन ए आयात वृद्धि, ऑप्शन बी रोजगार वृद्धि, ऑप्शन सी आता है समावेशी वृद्धि और ऑप्शन डी आता है सामाजिक न्याय। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर है वह ऑप्शन बी है कि इसके लिए रोजगार वृद्धि रहा था कि आठवीं पंचवर्षीय योजना जो है वह उदारीकृत अर्थव्यवस्था के रूप में प्रकीर्णित की गई थी, जिसे W Miller, John W Miller के मॉडल पर यह आधारित थी। और इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य था वह मानव संसाधन विकास था, जिसके तहत रोजगार में वृद्धि पर विशेष महत्व दिया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि वाणिज्यिक बैंकों को अपने रोकड़ शेष और कुल परिसंपत्ति के मध्य एक निश्चित अनुपात रखना होता है, जिसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए आता है केंद्रीय तरल रिजर्व, ऑप्शन बी आता है सांविधिक बैंक अनुपात, ऑप्शन सी सांविधिक तरल अनुपात, ऑप्शन सी आता है रिवर्स रेपो। तो इसमें आपका जो उत्तर होगा ऑप्शन सी होगा, क्योंकि इसके लिए सांविधिक तरल अनुपात कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा असत्य है? ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री आवास योजना की समयावधि 2015 से 2025 तक है। ऑप्शन बी आता है प्रधानमंत्री रोजगार का शुभारंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ। ऑप्शन सी आता है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का शुभारंभ 25 दिसंबर 2000 को हुआ और ऑप्शन डी आता है कि राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन 3 जून 2011 को क्षेत्रीय निर्धनों के आजीविका विकल्पों को सुधारने हेतु प्रारंभ की गई है। तो इसमें आपको असत्य कथन बताना है। तो इसमें आपका असत्य ये है क्योंकि यह जो योजना है वह 2015 से 2022 तक चलाई गई थी, ना कि 2025 तक। तो इसमें आपका ऑप्शन आपका ये गलत होगा क्योंकि इसका जो उद्देश्य था 2022 तक शहरी क्षेत्रों में निवासित व्यक्तियों के लिए दो करोड़ व ग्रामीण क्षेत्रों में सभी निवासित व्यक्तियों के लिए पक्का मकान उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि नेफेड संबंधित है। ऑप्शन ए पशुपालन विकास से, ऑप्शन बी कृषि यंत्र विपणन से, ऑप्शन सी कृषि उत्पाद विपणन से, ऑप्शन डी पेट्रोलियम विपणन से। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर है वह ऑप्शन सी है क्योंकि नेफेड जो है वह कृषि उत्पाद विपणन विपणन से संबंधित है। कि राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ लिमिटेड या नेफेड, जिसे भारत में कृषि उपज के विपणन सहकारी समितियों में शीर्ष संस्था है। इसकी स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन को की गई थी और यह कृषि आयकर राज्य सूची का एक विषय है और इसे भारत के कृषि आयकर में सर्वप्रथम 1938 में बिहार राज्य में लागू किया गया था। तो ऑप्शन सी आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि विदेशी पूंजी में सम्मिलित है। इसके अंतर्गत ऑप्शन ए आता है विदेशी विनियोग, ऑप्शन बी आता है वाणिज्यिक ऋण, ऑप्शन सी आता है विदेशी सहायता, ऑप्शन डी आता है उपयुक्त सभी। तो इसमें आपका उत्तर होगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी आता है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर पूर्वी भारत में पहाड़ी और जंगली क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजातीय समूह पाया जाता है? तो option A Dinaric, option B Mediterranean, option C Mongoloid, option D Proto Australoid. तो इसमें आपका जो उत्तर है ऑप्शन सी है कि इसमें आपका आपका मंगोलाइट पाया जाता है, तो ऑप्शन सी होगा। कि उत्तर पूर्वी जो है उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी और जंगली क्षेत्रों में पहाड़ी मंगोलाइट प्रजाति के समूह पाए जाते हैं, जबकि जो द्रविड़ प्रजाति है वह मुख्य रूप से भारत के दक्षिण भारत में पाई जाती है। जो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट जो है वह मध्य भारत में, उत्तर भारत में एवं दक्षिण भारत के जंगलों एवं पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है, जिसे मेडिटेरियन जो प्रजाति है उसका समूह पंजाब, सिंध, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में पाया जाता है। तो ये प्रमुख जो जनजाति है वह निम्न निम्न क्षेत्रों में पाई जाती है और इसमें जो आपके उत्तर पूर्वी भारत में पाई जाती है वह मंगोलाइट प्रजाति पाई जाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत का सबसे अधिक महत्वपूर्ण खनिज युक्त सेल कौन सा है? तो ऑप्शन ए आता है आपका कुडप्पा, ऑप्शन बी आता है धारवाड़, ऑप्शन सी आता है गोंडवाना और ऑप्शन डी आता है विंध्य तंत्र।
तो इसमें आपका जो उत्तर होगा वह ऑप्शन बी होगा, क्योंकि भारत में सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल तंत्र जो है वह धारवाड़ तंत्र है। इसमें लगभग सभी प्रकार के खनिज तत्व पाए जाते हैं, जैसे सोना, लोहा, मैग्नीज, डोलोमाइट, चांदी, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन और सीसा महत्वपूर्ण होता है। इस तंत्र का जो सर्वाधिक विकास है वह कर्नाटक के धारवाड़ क्षेत्र में हुआ है। इसके अलावा ये अरावली, छोटा नागपुर पठार, मेघालय, हिमालय के लद्दाख, ज़ांस्कर, गढ़वाल व कुमाऊं क्षेत्र में भी पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि निम्नलिखित में से किस राज्य में कोई भी अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है। Option A Arunachal Pradesh, option B Nagaland, option C Punjab, option D Uttar Pradesh. तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर होगा वह ऑप्शन सी होगा, क्योंकि पंजाब राज्य में, पंजाब और हरियाणा राज्य में तथा चंडीगढ़ और पुदुचेरी और दिल्ली में कोई भी जन अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती। तो कौन कौन सा राज्य हुआ? दो राज्य हैं, पंजाब, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेश में चंडीगढ़, पुदुचेरी और दिल्ली में कोई भी अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से सुमेलित करना है कि और इसमें कूट दिए गए हैं। पहला जो दिया गया है मोपला किससे संबंधित है? मोपला आपका केरल से संबंधित है। मुरिया जो है आपका छत्तीसगढ़ से संबंधित है। टोडा जो आपका आता है वह तमिलनाडु से संबंधित है और मुंडा जो आता है वह उड़ीसा से संबंधित है। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत का राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो किस नदी एवं किन दो स्थानों के बीच पड़ता है? ऑप्शन ए गंगा नदी इलाहाबाद हल्दिया, ऑप्शन बी ब्रह्मपुत्र नदी सादिया धुबरी, ऑप्शन सी पश्चिमी तट नहर कोट्टापुरम कोल्लम और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर है वह ऑप्शन बी है, क्योंकि ब्रह्मपुत्र नदी और सदिया धुबरी के अंतर्गत आपका दूसरा जलमार्ग आता है और पहला वाला जो जलमार्ग है वह गंगा नदी पर इलाहाबाद प्रयागराज से हल्दिया तक है और पश्चिमी तट नहर द्वारा कोट्टम से कोल्लम तक जो जलमार्ग जाता है वह जलमार्ग संख्या तीसरा है। तो आपका ये जो है वह पहला है, ये आपका तीसरा है और ये आपका दूसरा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि लोहे इस्पात उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होते हैं। पहला लोहा एक्स, दूसरा कोयला, तीसरा चूना पत्थर, चौथा बॉक्साइट आता है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि कौन सा उत्तर सही होगा। तो इसमें आपका उत्तर ऑप्शन बी सही होगा, क्योंकि इसमें पहला, दूसरा, तीसरा सही है। इसमें जो लोहे के इस्पात उद्योग में प्रयुक्त होने वाला कच्चा माल लोहे एक्स होता है, कोयला और चूना पत्थर आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि उसमें पूछा गया है कि पेट्रोलियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन दिया गया है कि कच्चा पेट्रोलियम द्रव और गैसीय अवस्था में हाइड्रोकार्बन से युक्त है। दूसरा आता है कि अपरिष्कृत पेट्रोलियम टर्शरी युग की आग्नेय चट्टानों में पाया जाता है। तीसरा आता है कि तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। और चौथा आता है कि डिगबोई तेल शोधन कारखाना क्षेत्र आधारित तथा बरौनी बाजार आधारित तेल शोधन कारखाना है। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो इसके अंतर्गत जो आपका कथन है वह कथन दूसरा सही है, ऑप्शन बी सही है, क्योंकि ये आपका टर्सरी युग में नहीं हुआ। तो इसके अंतर्गत जो आपको बताते हैं, मतलब कि इसका जो टर्सरी युग की युग की आग्नेय चट्टानों में इसका नहीं हुआ है, जबकि इसका जो विकास हुआ है वह अवसादी चट्टानों के संदर्भ में हुआ है। तो इसके कारण आपका और दूसरा वाला तो गलत है, पहला, तीसरा और चौथा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया गया है कि जलोढ़ मिट्टी गन्ना, धान, गेहूं की कृषि के लिए उपयुक्त है। दूसरा दिया गया है कि खादर मिट्टी बांगर की अपेक्षा अधिक उपजाऊ होती है। तो इसमें बताना है कि आपका उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, और ऑप्शन डी आता है ना तो एक ना तो दो। तो इसमें आपका ऑप्शन सी सही होगा, क्योंकि इसमें जो आपका है कि जलोढ़ मिट्टी जो है गन्ना, धान, गेहूं की कृषि के लिए उपयुक्त है और खादर मिट्टी बांगर की अपेक्षा अधिक उपजाऊ है, क्योंकि इसमें जलोढ़ मृदा मुख्य रूप से मृदा नर्मदा, ताप्ती, कृष्णा नदी केरल के तटवर्ती प्रदेशों में पाई जाती है और इस मृदा में चूना, कार्बनिक तत्व, पोटास प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और ह्यूमरस, फास्फोरस, नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है और यह गन्ना, गेहूं, धान, दलहन और तिलहन के लिए उपयुक्त होता है। जलोढ़ मृदा जो होती है उसको मुख्य रूप से दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक तो आपका खादर होता है, दूसरा आपका बांगर होता है। प्राचीन जलोढ़क को बांगर कहा जाता है, जबकि जो आपका नवीन जलोढ़क होता है उसे खादर कहा जाता है। खादर मृदा जो बांगर की अपेक्षा अधिक उपजाऊ होती है। तो इसके संदर्भ में ये प्रमुख पॉइंट है। यहाँ पर एक क्वेश्चन श्रृंखला फिनिश करते हैं। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट डे आपको नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ मिलेंगे। तब तक आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।